गुड इवनिंग, नमस्कार, आदाब। एक बार फिर आपके सामने हाजिर हूँ आज एक नई कहानी के साथ। उम्मीद है आप तमाम लोग अच्छे होंगे। और आज की जो कहानी है वो कायदे से लिस्ट में नहीं थी, लेकिन अभी चूँकि सारी चीज़ें वही चल रही हैं, वही टेररिज्म, वही जैश, वही लश्कर, वही पाकिस्तान। तो चूँकि हिंदुस्तान पे करीब तीस से ज़्यादा हमलों में जो आतंकवादी संगठन शामिल रहा उसमें एक Jaish-e-Mohammad बड़ा नाम है। तो जैश का जन्म कैसे हुआ और जैश का ये जो आका बनता है मौलाना मसूद अजहर, ये कौन है, क्या है इसकी कहानी। उन्नीस सौ चौरानवे की बात है, फ्राइडे का दिन था। श्रीनगर की एक मस्जिद में, जामा मस्जिद में जुमे की नमाज़ हो रही थी। दोपहर का वक्त, जुमे की नमाज़ आमतौर पर अलग अलग मस्जिदों में जो होती है वो एक से ढाई के बीच में ही होती है। तो जुमे की नमाज़ थी 1994, और एग्जैक्ट मंथ मुझे याद नहीं है, लेकिन चौरानवे था साल। जुमे की नमाज़ में आमतौर पर भीड़ ज़्यादा होती है, आम जो पाँच वक्त का नमाज़ लोग पढ़ते हैं उसके मुकाबले में। तो श्रीनगर की मस्जिद में जुमे की नमाज़ ख़त्म होती है, उसके बाद तमाम लोग अपने अपने घर की तरफ लौटते हैं। दो लड़के या दो लोग एक कार में नमाज़ पढ़ने के बाद वापस लौट रहे थे। थोड़ी दूर जाने के बाद उनकी कार ख़राब हो जाती है। कार ख़राब हो जाती है तो वो कार को किनारे लगा देते हैं एक जगह पे, धक्का देकर साइड में, और एक जो पब्लिक व्हीकल होती है, छोटी वाली मिनी बस या उस तरह की चीज़ें, ये वो दोनों में सवार हो जाते हैं और जाने लगते हैं। अच्छा, 94 में कश्मीर के हालात ठीक नहीं थे। उधर जो है कश्मीरी हिंदुओं को वहाँ पे मारा जा रहा था, भगाया गया था और टेररिज्म की शुरुआत हो चुकी थी। तो जगह जगह नाकेबंदी भी थी, काफ़ी अपने फोर्सेस भी थे। तो जब ये दो अपनी गाड़ी से उतरने के बाद एक दूसरे उसमें बैठ कर जा रहे होते हैं तो एक जगह पे नाकेबंदी थी, वहाँ पे उस गाड़ी की तलाशी ली जाती है, सारे लोगों को किनारे कर पूछताछ होती है। इन दोनों को थोड़े से सस्पिशियस थे, इनके ऊपर शक होता है फोर्सेस को, ARMY को, और ये इन दोनों को किनारे कर लेते हैं। उसका दिन से सवाल जवाब शुरू होता है, इनका पता ठिकाना पूछा जाता है। तो उनकी बातचीत से लग गया था कि ये लोकल नहीं है। इसी के बाद उनको ARMY अपने साथ ले जाती है, उनसे पूछताछ करती है। तो उनमें से एक कहता है कि मैं एक जर्नलिस्ट हूँ, पाकिस्तान से आया हूँ कवर करने के लिए न्यूज़, और दूसरा बताता है कि ये मेरा दोस्त है।
पर ARMY उससे, उसके जवाब से संतुष्ट नहीं थी। फिर इसमें हमारी खुफिया एजेंसी और जो लोकल इंटेलिजेंस थी उसकी मदद ली गई। उससे पूछा गया कि भैया ये दोनों ये इन इन नाम के हैं, इनके बारे में कोई रिकॉर्ड है, कोई रिपोर्ट है? तो छानबीन की तो पता चला कि नहीं, इनका कोई रिकॉर्ड नहीं है, इनका कोई टेररिज्म से भी जुड़ा हुआ रिकॉर्ड नहीं है, जो हाल में कोई आतंकवादी घटनाएं हुई उनमें भी कोई रिकॉर्ड नहीं है। तो फिर रॉ ने और इंटेलिजेंस ने अपनी एक रिपोर्ट बनाई और उसमें कहा कि ये जो दोनों पकड़े गए हैं इनका कोई वैसे टेररिज्म से लेना देना किसी अटैक में शामिल नहीं है, लेकिन ये भी घाटी में उस वक्त जो सैकड़ों गुमराह और भटके हुए नौजवान थे उन्हीं में से दो हो सकते हैं और एक, और बाकी इनके बारे में और छानबीन पता करनी। तो ये जो दो पकड़े गए थे जुमे की नमाज के बाद, जिनको ARMY ने पकड़ा था, उनमें से एक का नाम था मौलाना मसूद अजहर और दूसरा था सज्जाद, जो एक तरह से आतंकवादी था। ये दोनों सिर्फ और सिर्फ एक रूटीन चेकिंग के दौरान पकड़े गए थे। इन्होंने सही सही जवाब नहीं दिया, पता ठिकाना नहीं बताया, तो इसलिए ये गिरफ्तार हो गए। उसके बाद इनको फिर जेल भेज दिया गया और जेल भेजने के बाद भी यही लग रहा था कि ये दो मतलब कोई हार्ड कोर या इस तरह के क्रिमिनल नहीं है, टेररिस्ट नहीं है, और ये जेल में रहे। जेल में जाने के बाद भी अंदाज़ा नहीं हुआ कि ये दोनों हैं क्या और ख़ास तौर पे मौलाना मसूद अजहर क्या है। इसी दौरान में इनकी गिरफ्तारी के बाद, और ये जो महीना था वो शायद मार्च अप्रैल का महीना था जब ये गिरफ्तार हुआ था 1994 में। इनकी गिरफ्तारी के कुछ ही महीने के बाद जून उन्नीस सौ चौरानवे में एक हरकतुल अंसार, उस वक्त एक टेररिस्ट ग्रुप था, उसने दो ब्रिटिश सिटीज़न को किडनैप कर लिया पहलगाम के पास। ये बड़ा उस वक्त सुर्खियों में भी रहा था। ये घूम रहे थे दोनों ब्रिटिश सिटीज़न आए थे नागरिक, वो कश्मीर घूम रहे थे पहलगाम के पास, तो उनको इन्होंने किडनैप कर लिया। उसके बाद पहली बार उन्होंने उन दोनों की रिहाई के बदले में जो मांग की वो कहा कि मसूद अजहर को रिहा किया जाए, जो कि जम्मू की जेल में बंद है। तब भी यह लगा कि चलो उसका कोई दोस्त हो सकता है और इसीलिए वो मसूद अजहर की रिहाई की बात कर रहा है, लेकिन रिहा नहीं किया गया और उनकी वो साजिश नाकाम रही। इसके कुछ महीने के बाद एक उमर शेख जो आईएसआई का एजेंट था उसको भारत भेजा गया था और ये एक तरह से टेररिस्ट भी था। और ये उमर शेख वही था जिसने वॉल स्ट्रीट के जो जर्नलिस्ट है डैनियल पर्ल, बहुत ही ये मशहूर किस्सा है, कई फिल्म भी आई है, उसको किडनैप किया था और बाद में जो कैमरे पे गला काटा था, ये वही डैनियल पर्ल था जिसको उमर शेख ने किडनैप किया था और मारा था। तो उमर शेख फिर आता है इंडिया, कश्मीर में, और ये उमर शेख तो था, ये ब्रिटेन में पैदा हुआ था और बाकायदा लंदन स्कूल ऑफ इकोनॉमिक्स से इसने पढ़ाई की थी। और इसने एक अमेरिकी और तीन ब्रिटिश नागरिकों को अपना दोस्त बनाया यहाँ आने के बाद कश्मीर में, और फिर झांसा देकर वो उनको दिल्ली के बाहरी इलाके में ले गया और उनको भी बंधक बना लिया। और उनको बंधक बनाने के बाद इसने भी मांग की कि मौलाना मसूद अजहर को रिहा कर दिया जाए। ये दूसरा अटेम्प्ट था, दूसरी कोशिश थी। हालांकि ये भी नाकाम हो गया और उन लोगों को छुड़ा लिया पुलिस ने और हमारी एजेंसी ने। करीब साल बीतने को आता है, मसूद अजहर अभी भी जम्मू की जेल में है। 1995 का साल आ जाता है। हरकतुल अंसार की एक और शाखा, एक ब्रांच है जिसका है अल्फरान। ये पांच एक और विदेशी जो सैलानी टूरिस्ट घूमने के लिए आते हैं कश्मीर में, उनको किडनैप कर लेते हैं अल्फरान के लोग, और फिर उनकी रिहाई के बदले में मांग करते हैं कि मसूद अजहर को रिहा कर दो। लेकिन इस बार भी रिहाई नहीं होती और फिर इन सारे लोगों को छुड़ा भी लिया जाता है। लेकिन इसी के साथ में एक और नई चीज़ होती है। पहली बार <coughs> जब ये मांग उठती है अल्फरान के ज़रिए पांच विदेशी सैलानियों की रिहाई के बदले में, तो पाकिस्तानी हाई कमीशन <coughs> जो दिल्ली में था वो सिफारिश करता है भारत सरकार से कि मसूद अजहर को रिहा कर दिया जाए क्योंकि वो पाकिस्तानी जर्नलिस्ट है और उसका टेररिज्म से कोई लेना देना नहीं है। <coughs> जब पाकिस्तानी हाई कमीशन ने सिफारिश की, तीन अटेम्प्ट हो चुके, फिर एहसास हुआ कि मौलाना मसूद अजहर कोई आम इंसान नहीं है, <coughs> इसका पक्का कुछ ना कुछ बड़ा नेटवर्क है। इसी के बाद मौलाना मसूद अजहर की सिक्योरिटी बढ़ाई गई और फिर खुफिया एजेंसी लग गई पता करने में कि यह है क्या। <coughs> सॉरी, आज शाम से गला ख़राब है थोड़ा। तो तीन चार अटेम्प्ट, पाकिस्तानी हाई कमीशन का कहना है कि ये जर्नलिस्ट है, इसको छोड़ दिया जाए, इसको आपने गलती गलती से पकड़ा हुआ है। तो शक पुख्ता होता जा रहा था।
इसकी सिक्योरिटी बढ़ा दी गई। अब इसकी गिरफ्तारी को करीब पाँच साल हो गए। इन पाँच सालों के बाद 1999 आ गया। 1999 में जम्मू के कोट भलवल जेल, जिसमें ये बंद था, कोट भलवल जेल जम्मू में एक कोशिश होती है सुरंग खोदकर भागने की। इसमें एक सज्जाद अफगानी नाम का भी टेररिस्ट था और दूसरे कुछ आतंकवादी थे। इन्होंने बाकायदा सुरंग खोदा और उसी रास्ते से इनको बाहर निकलना था। लेकिन सुरंग के अंदर मसूद अजहर भी उतरा भागने के लिए जेल से, लेकिन छः फीट तक वो जाने के बाद वापस लौट आया, क्योंकि जो बाकी लोग थे वो थोड़े उनकी दुबले पतले थे, मसूद अजहर थोड़ा मोटा थुल-थुल था, तो इसे लगा ये फंस जाएंगे, तो फंसने के डर से ये वापस आ गया। बाकी लोग जो भागने की कोशिश कर रहे थे उसमें से एक सज्जाद जो अफगानी था वो उस जेल ब्रेक के दौरान पुलिस फायरिंग में मारा गया और मस, मौलाना मसूद अजहर वापस फिर जेल में आ गया। ये आखिरी कोशिश थी मौलाना मसूद अजहर को जेल से निकालने की। अब ये क्लियर था कि मसूद अजहर कोई बड़ी चीज़ है और मसूद अजहर को छुड़ाने की कोशिश हो रही है। इसी दौरान ये चार पांच कोशिश होने के बाद 24 दिसंबर 1999 की तारीख आती है, जब काठमांडू के त्रिभुवन इंटरनेशनल एयरपोर्ट से I C eight one four Indian Airlines की प्लेन उड़ान भरती है दिल्ली के लिए और उस प्लेन को हाईजैक कर लिया जाता है। फिर उसे कांधार ले जाते हैं। ये मैंने आपको कहानी सुनाई है। कांधार ले जाने के बाद जो मांग की जाती है शुरू में, वो कहा जाता है कि 35 टेररिस्ट जो हिंदुस्तान के जेलों में बंद हैं अलग अलग, उनको रिहा किया जाए, 200 मिलियन डॉलर दिया जाए। प्लेन में 148 मुसाफिर अपने हिंदुस्तानी सवार थे। निगोशिएशन चलता रहता है। एक रूपन कात्याल नाम के मुसाफिर जो हनीमून मनाने गया था बेचारा, उस उसको मार भी देते हैं वो। और कांधार में ये आई सी एट वन फोर सात दिन तक वहाँ पे खड़ा है और तालिबान, उस वक्त तालिबान के ही वो थी, तालिबान के कब्ज़े में है। सातवें दिन, मतलब इस प्लेन हाईजैकिंग के आखिर में एक समझौता होता है और 35 की जगह पे तीन आतंकवादियों की रिहाई के ऊपर फार्मूला तय होता है। और जाहिर सी बात है उनकी मांग में जो पहला नाम था वो मौलाना मसूद अजहर था। तो मौलाना मसूद अजहर, इसके अलावा अहमद उमर सईद शेख और मुश्ताक अहमद जरगर, ये तीन टेररिस्ट जो जेल में बंद थे उनको लेकर तब के हमारे विदेश मंत्री जो जसवंत सिंह थे और आईबी के तब हेड हुआ करते थे अजीत डोभाल, जो अभी हमारे एनएसए के हेड हैं, तो जसवंत सिंह और अजीत डोभाल, मौलाना मसूद अजहर, सईद उमर शेख और मुश्ताक अहमद जरगर को लेकर कांधार पहुंचते हैं और कांधार में जाने के बाद ये उनको सौंप देते हैं तालिबान को। और उसके बाद हमारे जो 148 मुसाफिर थे उसमें उनको हम बाहिफाजत फिर 31 दिसंबर को हिंदुस्तान ले आते हैं। 31 दिसंबर 1999 को मसूद अजहर को हमने कांधार में सौंपा हमारे विदेश मंत्री ने, और चूँकि एक सौ अड़तालीस मुसाफिरों की जान का भी सवाल था यहाँ पर। इधर हमारा प्लेन मुसाफिरों को लेकर वापस आ जाती है, उधर 31 दिसंबर 1999 को ही कांधार पहुँचने के बाद मौलाना मसूद अजहर और शेख ये सीधे मुल्ला उमर के पास जाते हैं, जो उस वक्त तालिबान का हेड था। और मुल्ला उमर के बाद तब ओसामा बिन लादेन जिंदा था, अलकायदा का जो हेड, ये ओसामा बिन लादेन से मिलने पहुंचता है कांधार से सीधे निकलकर। तो मुल्ला उमर से मुलाकात की, फिर ओसामा बिन लादेन से मिला और एक महीने तक ये अफगानिस्तान में ही रहता है अपने साथियों के साथ, भारत से रिहा होने के बाद। इकतीस दिसंबर को कांधार पहुंचा था और एक महीना वहां रहता है, इन तमाम बड़े तालिबान और अलकायदा के नेताओं से मिलता है। इसके बाद इकतीस जनवरी सन 2000 को मौलाना मसूद अजहर पाकिस्तान वापस लौटता है और पाकिस्तान आने के बाद 31 जनवरी 2000 को ये लौटता है और फरवरी के ही महीने में एक जुमा के दिन कराची की एक मस्जिद में करीब एक हज़ार हथियारबंद लोगों और लड़कों के साथ एक संगठन की बुनियाद रखता है और उसका नाम रखता है Jaish-e-Mohammad. तो 2000 फरवरी के महीने में Jaish-e-Mohammad की बुनियाद पड़ी और उसका मकसद ये था कि कश्मीर में उथल पुथल, खून खराबा, भारत में ये सारी चीज़ें करना। और Jaish-e-Mohammad के ऐलान के साथ ही ये फिर आतंकवादी गतिविधियों में शामिल हो जाता है। अब सवाल यह है कि मौलाना मसूद अजहर था क्या, कौन, हिंदुस्तान क्यों आया था, पकड़े जाने से पहले जो मैंने आपको शुरू में बताया। तो पाकिस्तान के पंजाब के एक इलाका है बहावलपुर। बहावलपुर में एक हेडमास्टर के घर में पैदा हुआ था मौलाना मसूद अजहर। इसके जो बाप थे वो एक हेडमास्टर थे और मसूद अजहर 1968 में इसकी पैदाइश हुई थी वहाँ पर। ग्यारह भाई बहन थे ये टोटल। कहते हैं पढ़ने लिखने में तेज़ था और ये अपने ग्यारह भाई बहनों में तीसरे नंबर पर। और इसके फादर चूँकि हेडमास्टर थे तो पढ़ाई लिखाई की तरफ ध्यान था, तो वो चाहते थे कि ये अच्छा पढ़ के कुछ अच्छा इंसान बने, अच्छी नौकरी करे। और इसीलिए बहावलपुर से उन्होंने अपने एक दोस्त के घर इसको कराची भेज दिया पढ़ने के लिए। लेकिन कराची में ये जिस जामिया उलूम अल इस्लामिया मदरसे में पढ़ने के लिए पहुंचा, वहाँ पे ये हायर स्टडीज़ के बजाय जिहाद और बाकी चीज़ों की पढ़ाई की तरफ इसका ध्यान लगा दिया गया। और वहीं पे पढ़ाई के दौरान यह हरकतुल मुजाहिदीन की पहली बार संपर्क में आया, जिसको उस वक्त हम भी बोलते थे, हरकतुल मुजाहिदीन एच एम। और उस वक्त हरकतुल मुजाहिदीन अफ़गानिस्तान में एक्टिव था। अफ़गानिस्तान में जो कुछ चल रहा था उसमें बहुत एक्टिव था। हरकतुल मुजाहिदीन के संपर्क में आने के बाद ये धीरे धीरे इसका इसका जहन जो है वो पूरी तरह से इसी जिहाद की तरफ जाने लगा। फिर 1980 के दशक में इसके ऊपर इतना ये सारी चीज़ें हो गया कि ये उस वक्त अफ़गानिस्तान में चूँकि जंग चल रही थी तो ये अफ़गानिस्तान पहुंच गया और बाकायदा वहाँ जाकर इसने ट्रेनिंग ली और ट्रेनिंग लेने के बाद वो वापस पाकिस्तान लौटता है 80 के दशक में, और 90 उसके बाद शुरू हो गई। पाकिस्तान आने के बाद 90 से फिर ये पाकिस्तान में जिहाद का जहर फैलाना शुरू कर देता है और चूँकि Jaish-e-Mohammad का गठन हो चुका था, उसके बाद वो चंदा इकट्ठा कर शुरू करता है। जैश मौलाना MASOOD अजहर के बारे में जो कहते हैं, जो शुरुआती करियर था वो इसकी एक वो थी कि ये चंदा इकट्ठा करने में बहुत माहिर था। तो वो पाकि उस शुरुआत में जो चंदा इकट्ठा करता था वो ये करता था अफ़गानिस्तान में जो आतंकवादी लड़ रहे थे उनके लिए, तो उनकी मदद कर सके। और इसी इसके चंदा इकट्ठा करने की कला की वजह से ही जो हरकतुल मुजाहिदीन का तब जो हेड था सरगना खलील, वो इससे इतना ज़्यादा प्रभावित होता है कि वो इसको विदेशी दौरे पे भेजना शुरू कर देता है पाकिस्तान से बाहर। सबसे पहले ये सऊदी अरब जाता है हज करने के लिए, इसको खलील ने भेजा। उसके बाद वहाँ से भी ये चंदा इकट्ठा करता है और कहते हैं कि कुछ ही दिनों में सऊदी अरब में ये करीब तीन लाख रुपए का चंदा इकट्ठा कर लेता है। इसके बाद वो अफ्रीकी देश जाम्बिया पहुंचता है, वहाँ एक महीने में करीब बाईस लाख रुपए चंदा कलेक्ट करता है। इसके बाद ये ब्रिटेन पहुंचता है, वहाँ बर्मिंघम, नॉटिंघम, लिसेस्टर लिसेस्टर और लंदन में जो इस तरह के सोच के नौ लड़के थे वो पढ़ रहे थे, ये उनके बीच में जाके वो ज्ञान देता है और उनको उनका ब्रेन वॉश करता है। और ये सब करने के बाद, चूँकि ये उस दौर की बात है, अब 2000 से पहले की, जब ये सब कुछ कर रहा था, तो इससे हरकतुल अंसार और ये लोग बहुत खुश थे और इसीलिए वो इसको फिर खुश होकर इंडिया भेजते हैं कि तुम जाओ अब इंडिया में तुम्हारा ऑपरेशन करना है और वहाँ पे करो। तो 1994 में पुर्तगाली पासपोर्ट पर ये पुर्तगाली पासपोर्ट बनाता है, उस पासपोर्ट से ये पाकिस्तान से ढाका पहुंचता है और ढाका से नई दिल्ली आता है, नई दिल्ली से ये श्रीनगर जाता है और श्रीनगर में ये 94 में ही ये सब कुछ होता है। ये अपने उसके जो लोग थे उनके साथ ये मिलता जुलता और अपनी प्लानिंग कर रहा होता है। और इसी दौरान फिर 94 में ही एक फ्राइडे की नमाज के बाद ये पकड़ा जाता है। तब तक इसने कोई बड़ी वारदात नहीं की थी, लेकिन ये सारी चीज़ें करने के बाद और फिर जब ये छूट जाता है 2000 में, और 2000 में छूटने के बाद फिर ये एक तरह से भारत के लिए नासूर बन जाता है। और जितने बड़े आतंकवादी हमले हुए उन सब के पीछे फिर यही था, चाहे वो जम्मू कश्मीर विधानसभा हो जिसके ऊपर अटैक किया, चाहे वो पठानकोट हो, चाहे वो PARLIAMENT ATTACK हो। तो इसने एक के बाद एक हमले किए और कहते हैं Jaish-e-Mohammad अब तक करीब तीस से ज़्यादा हमारे यहाँ हमले कर चुका है, जिसमें सैकड़ों लोग मारे गए हैं। और अब भी इसकी कोशिश यही रहती है कि किसी तरह से ये हिंदुस्तान को लहूलुहान करे। जो इसकी लेटेस्ट जो इसका रिपोर्ट है, ठिकाना है, वो अभी भी ये बहावलपुर में है। बहावलपुर में जैश का हेडक्वार्टर है, बहावलपुर में रहता है। फ्राइडे की नमाज में ये बाकायदा तकरीर लेक्चर देता है, लोगों को संबोधित करता है, ओपनली करता है, और सरकार की वहाँ की सबको सब कुछ पता है, लेकिन इसके ऊपर कोई भी कार्रवाई नहीं की गई। तो 94 में श्रीनगर से इसकी कायदे से देखें तो कहानी शुरू होती है। और उस वक्त ये था कि अगर जब इसको हमने कांधार के लिए छोड़ा था पाँच साल बाद, उस दौरान में ही पाँच छः बार इसको छुड़ाने की जो कोशिश की गई, फिर कांधार हुआ और आखिर में वो कोशिश एक तरह से कामयाब ही रही, इतने अटैम्प्ट के बाद छोड़ना ही पड़ा हमें। और फिर इसने अपना एक पूरा ऑर्गेनाइजेशन खड़ा किया और आज भी ये बहावलपुर में रहकर ख़ास तौर पे जो इसका एरिया है वो ये है कि कश्मीर में किसी तरीके से उथल पुथल रहे, वहाँ के लोगों को भड़काया जाए, ख़ास तौर पर नौजवानों को भड़काया जाए, और ये अपने इसी मकसद में और हमेशा इसी चीज़ में लगा रहता है। और हमेशा इसी तरह के लोगों को ये ब्रेन वॉश करता है। ख़ास इसका जो मेन टारगेट होता है वो है सोलह से बीस बाईस साल के लड़के जिनका दिमाग जहन कच्चा है, उनके जहन में जहर भरना उसके लिए लगता आसान है, तो वह ऐसे लड़कों को चुनता है। और जो बहुत पढ़े लिखे ना हो ख़ासतौर पे उनको भी चुनता है। और अब भी ये बहावलपुर में है। और लेटेस्ट जो इसने ज़ख्म दिया हम लोगों को वो पुलवामा है, जो आदिल अहमद डार जिस फिदाइन था, जो टाटा सुमो कार जिसने सीआरपीएफ के बस के साथ ले जाकर टकरा कर खुद को उड़ा दिया, वो जैश का था। और उसको ट्रेनिंग देने के लिए जो आया था कामरान गाजी, वो जैश का चीफ ऑपरेशन कमांडर था श्रीनगर में, कश्मीर में। कहते हैं कि कश्मीर ख़ासतौर पे नॉर्थ कश्मीर में जैश के कई ऐसे ठिकाने हैं जहां उनके लोगों को संरक्षण दिया जाता है। हमारी ARMY इंटेलिजेंस लगी हुई उनको ढूंढने में। बट ये थी पूरी कहानी जैश का जो मेन मुखिया है, आका है, मौलाना मसूद अजहर की। अब इससे जुड़ा हुआ दीपक जो रिलेटेड सवाल हो वो बताओ।
सर हंसराज जी का सवाल है सर, सीआरपीएफ का मतलब होता है central reserve police force. CRPF के नाम से ही पता चलता है कि उसकी ड्यूटी पुलिस को सपोर्ट करने की है, फिर इसे कश्मीर में क्यों डिप्लॉय किया गया है?
कई जगहों पे होता है, जैसे आपका नेशनल हाईवे है श्रीनगर जम्मू हाईवे, आ, वहाँ पे प्रोटेक्शन देना, या फिर और जो इम्पोर्टेंट हमारे इंस्टॉलेशन है उनकी हिफाजत करना, क्योंकि आप ये देखिए कि घाटी में जगह जगह पे हमारे सारे फोर्सेस और बाकी चीज़ें हैं, तो और जो इम्पोर्टेंट बिल्डिंग है, चाहे वो विधानसभा से लेके बाकी चीज़ें हों, उन सब की हिफाजत की ज़िम्मेदारी सीआरपीएफ की होती है। और फिर उन रास्तों की भी निगरानी और उसको हमारे फोर्सेस के लिए वो सकुशल रहे, उसकी भी ज़िम्मेदारी सीआरपीएफ की होती है।
सर मोहम्मद सैफ जी का सवाल है, सर पाक सरकार ARMY की कठपुतली क्यों है?
पाक सरकार ARMY की कठपुतली क्यों है? शायद उसकी वजह यह है कि शुरुआत से ही एक परंपरा वहाँ बन गई। जैसा मैं बार बार कहता हूँ कि चुनी हुई सरकार कभी वहाँ पाँच साल का कार्यकाल पूरा नहीं कर पाई, उसकी वजह यही है कि ARMY है। और पाकिस्तान में ARMY हमेशा पावरफुल रही है, हमेशा ताकतवर रही है वहाँ की सरकार के मुकाबले, जैसे एकदम हमारे हिंदुस्तान से उलट। हमारे यहाँ ARMY बहुत ताकतवर है, शक्तिशाली है, लेकिन हमारी ARMY का हमारे सरकार से, हमारी राजनीति से, हमारे पॉलिटिक्स से, इवन सिविलियन के पूरे राइट से और उनसे कोई लेना देना नहीं। हमारी ARMY, हमारे यहाँ असल में सिस्टम ऐसा है, सही मानों में डेमोक्रेसी यही है कि उनका काम है BORDER, उनका काम है देश की हिफाजत, वो उसमें करते हैं। उनका कोई मतलब नहीं है कि सरकार कौन है, किसकी सरकार है, बीजेपी की सरकार है, कांग्रेस की सरकार है, लेफ्ट की सरकार है, कौन मुख्य प्रधानमंत्री है, कौन मंत्री है, उनका उनका अपना काम है, वो अपना काम करते हैं, ना वो सरकार में इंटरफेरेंस करते हैं, ना सरकार ARMY में इंटरफेरेंस करती है। तो और यही होना चाहिए, एक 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 डेमोक्रेटिक कंट्री की यही है कि आपको हर इंस्टीट्यूशन को अपने अपने काम की आज़ादी होनी चाहिए। लेकिन बदकिस्मती से पाकिस्तान में ऐसा नहीं है। वहाँ चूँकि ARMY वाले हमेशा पावरफुल रहते हैं, अपने आगे सरकार को कुछ समझते नहीं।
सर सीमा कुमारी जी का सवाल है कि सर सीआरपीएफ को शहीद का दर्जा मिला कि नहीं मिला?
आज जी बिल्कुल, जितने भी लोग वो हुए शहीद ही हम लोग कह रहे हैं। और ये फोर्सेस में है कि जो इस तरह की जब जाने जाती हैं तो हमेशा शहादत का दर्जा मिलता है।
सर मयंक सिंह सिसोदिया जी का सवाल है, सर PLANE HIJACK में क्या क्यों सरकार ने ARMY ऑपरेशन नहीं किया और क्यों इतने सारे पैसे दिए गए, या कितने पैसे दिए गए उनके?
देखिए, पैसे का तो आज तक खुलासा नहीं हुआ कि पैसे कितने दिए गए। हाँ, तीन टेररिस्ट छोड़े गए, ये मैंने आपको बताया। कई देखिए उस वक्त मजबूरियाँ थी, कई चीज़ें थी ऑपरेशन में। सबसे बड़ी बात ये थी कि ख़तरा था, हमारे 148 जो हिंदुस्तानी उस प्लेन में सवार थे उनकी जान को ख़तरा था। और जिस ज़मीन पर ये प्लेन खड़ा था तालिबान के कंधार में, और तालिबान का कंट्रोल था वहाँ पे, और तालिबान जिस तरीके के लोग हैं आप मतलब समझ सकते हैं, तो वो कुछ भी कर सकते थे। तो हम बेबस थे और इसलिए हम कुछ नहीं कर सकते थे। अगर कोई ऑपरेशन करते तो फिर वो ख़तरे में जान डाल सकते थे। इधर एक सौ एक अड़तालीस परिवारों का प्रेशर लगातार सरकार पर बढ़ रहा था कि वापस लाए। तो यही सारी चीज़ें थी जिनकी वजह से हमें ये मांग माननी पड़ी।
सर जयेश गढ़वी जी का सवाल है, सर भारत सरकार के पास क्या आतंकवादी को छोड़ने के अलावा और कोई ऑप्शन नहीं था?
देखिए, उस वक्त जाहिर सी बात है तमाम ऑप्शन पे बातचीत हुई होगी, डिस्कशन हुआ होगा, लेकिन जो सेफेस्ट लगा जिससे हम अपने लोगों को बाहिफाजत ज़िंदा वापस ला सकते हैं, शायद यही था। और हालांकि ये भी कहते हैं कि अगर इससे पहले शुरुआत में अगर ये कुछ, जैसे एक बार अमृतसर में इसको लैंड करने की इजाज़त मांगी गई, लेकिन वो रनवे पे अमृतसर में हमने तैयारी भी की थी कि शायद हम रोक लें, अटैक कर दें, लेकिन मौका नहीं मिला। वो टैंक वैंक देख के वो उन्होंने प्लेन वापस उड़ा लिया। फिर लाहौर ले गए और लाहौर में भी फिर उनको फ़ौरन कहा गया कि आप निकल लीजिए। फिर वो दुबई पहुँचे, दुबई में रिफ्यूलिंग हुई और वहाँ पे कुछ पैसेंजर जो बीमार और बुज़ुर्ग थे उनको उतारा भी गया। रूपन कात्याल की मौत हुई थी, उसकी भी जो वो बॉडी दी गई और फिर दुबई से ये कांधार पहुँचे थे। तो अब कांधार में हमारे मतलब उस वक्त ऐसी सिचुएशन नहीं थी कि हम जाकर ऑपरेशन कर सकें और उनसे निपट सकें, क्योंकि बात उस प्लेन में सवार सिर्फ टेररिस्ट की तब नहीं थी जिन्होंने हाईजैक किया था, बल्कि कांधार में उतरने के बाद फिर तो चारों तरफ ही टेररिस्ट थे, क्योंकि तालिबान भी एक टेररिस्ट ग्रुप ही तो, और वो तालिबान का फुल सपोर्ट था इन लोगों को, तो वो बड़ा मुश्किल हो गया था।
सर अखिल दुबे जी का सवाल है, सर पुलवामा हमले के बाद कुछ आतंकियों ने फायरिंग की थी, उन लड़कों का क्या हुआ?
शुरू में ये खबर आई थी कि जब ये ब्लास्ट हुआ उसके बाद कुछ गोलीबारी और हथगोले की आवाज़ आई थी, लेकिन उनमें से कोई पकड़ा नहीं गया। बाद में वही पता चला था कि कुछ जो उसके दो तीन दिन के बाद पुलवामा से चौदह किलोमीटर दूर जिसमें एक इनकाउंटर हुआ और जिसमें कामरान और ये लोग मारे गए, तो एक शक ये भी है कि शायद यही लोग थे उस वक्त वहाँ दूर, लेकिन वो उस वक्त निकल गए थे।
सर महेंद्र जी का सवाल है, सर इंडिया के पास क्या क्या है क्या क्या नहीं है, फिर भी पाकिस्तान हमारे हमें डरा रहा है, उसकी हिम्मत तो देखो, इतनी मिसाइल का क्या मतलब है?
देखिए, ये सब मैं पहले भी इसका जवाब दिया हूँ कि जंग और सामान और ये सारी चीज़ें गीदड़ भपकी, ये इन सब चीज़ों से नहीं जीती जाती है। और दूसरी बात, जो पाकिस्तान की हालत है, जो उनकी माली हालत है, ज़ाहिर सी बात है वो जंग करने के लायक इस हालत में है भी नहीं। एक तो वहाँ लोगों के पास भी खाने के लिए पैसे नहीं है। कहते हैं कि हर पाकिस्तानी के ऊपर करीब पता नहीं कितने लाख का कर्ज़ है, डेवलपमेंट का कोई काम नहीं हो रहा है। वो अगर जंग करने की बेवकूफ़ी करते हैं तो पचास साल पीछे चले जाएंगे, फिर पता नहीं बाकी कुछ बचता है क्या नहीं बचता है। तो ये सारी चीज़ें, और जाहिर सी बात है कि सरकार वहाँ की कठपुतली है, जो सेना चाहती है, जो उनकी आईएसएस चाहती है, उसी तरह के बयान सामने आते हैं।
सर शम्सबी जी के जी का सवाल है, सर गाजी का मतलब क्या होता है?
गाजी का एक बड़ा खूबसूरत मतलब है, इस वक्त मैं भूल रहा हूँ, लेकिन मैं पक्का वादा है मैं इसको बताऊँगा, क्योंकि अभी एक दो दिन पहले ही बात हो रही थी। मतलब एक गाजी बहुत ही पाक साफ और वो चीज़, अगर किसी शायद जो हमारे और सुन रहे हैं कोई मुझे अगर सुधार सकें या बता सके, लेकिन मैं इसको एक बार आपको ऑथेंटिक पता, अब कल ही परसों बात हो रही थी लेकिन मैं भूल रहा हूँ।
सर नॉलेज किड के नाम से आईडी है सर, वो पूछ रहे हैं अजहर के साथ जो दो टेररिस्ट और निकले थे उनका क्या हुआ है, कुछ अता पता है उनका?
आ, उनमें से भी एक दो के मारे जाने की खबर थी, बल्कि उसमें से एक जो नाइन इलेवन हुआ था आ, उसमें भी उसके शामिल होने की बात थी।
सर शिव कुमारी जी का सवाल है, सर सिर्फ आ, सर सिर्फ हमारे सैनिक को मारते हैं, पाकिस्तान पे हम लोग कब अटैक करेंगे?
देखिए, फिर वही सवाल है कि ये हमारे कहने से या आपके या हमारी भावनाओं से नहीं चलता। सरकार जब कोई जंग करती है या हमला करती है तो उसके लिए बहुत कुछ सोचना पड़ता है। हमने जो सर्जिकल स्ट्राइक हुआ था वो भी ऐसे नहीं कि अचानक गुस्से में आके और जाकर कर दिया, उसके लिए भी पूरी तैयारी हुई, प्लानिंग हुई। तो जंग करना या इस तरह के हमले करने के लिए सिर्फ भावनाएँ काम नहीं आती है या हमारा गुस्सा काम नहीं आता है। जिन्हें करना है हमें उनको भी देखना पड़ेगा वो कितने तैयार हैं, फिर क्या तरीका होना चाहिए, स्ट्रेटजी क्या होनी चाहिए, हर चीज़ पे आपको प्लानिंग करनी होती है। ये फ़ौरन गुस्से में करने वाली चीज़ नहीं है, इसको बहुत ही एहतियात के साथ सोच समझ कर इसके अच्छे बुरे नतीजों को जानते हुए, हम जिन जवानों को भेजेंगे उनकी जान की सलामती को देखते हुए हर चीज़ देखनी पड़ती है। अब आप यही मानिए कि अगर हम फ़ौरन आनन फानन में ऐसी कोई हरकत कर दें और भेज दें और उल्टा फिर हमारे जवान फंस जाएं तो हम ही लोग फिर अपनी ही सरकार को गाली देना शुरू कर देंगे कि आपने ऐसे क्यों भेजा, ऐसे क्यों भेजा। तो बहुत सारी जिम्मेदारियों की चीज़ होती है और ये बहुत सोच समझ कर ये सारे कदम उठाए जाते हैं।
सर दिव्यांशी यादव जी का सवाल है, सर पाकिस्तान की आम जनता क्यों आतंकवादियों के खिलाफ आवाज़ नहीं उठाती जो उनके घर पर बैठे हैं?
पाकिस्तान की जनता, मुझे भी ये तो खैर चूँकि मैं कभी पाकिस्तान गया नहीं हूँ, जो मीडिया से रिपोर्ट आती है वही पढ़ता सुनता हूँ, तो वहाँ की जो हालत है, जो गरीबी है, जो बेरोज़गारी है, सरकार के ख़िलाफ़ उनका गुस्सा तो है, लेकिन जब कश्मीर की बात आती है तो वो भी फिर सरकार के राग में ही राग ज़्यादातर अपनाने लगते हैं।
सर आशीष जी का सवाल है, सर मसूद अजहर के नाम के आगे मौलाना क्यों लगाया जाता है? क्या मौलाना लगाने से इस्लाम की बेइज्जती हो रही है?
देखिए, इस पर मैं सही शख्स नहीं हूँ बताने वाला कि क्यों लगाते हैं, लेकिन हाँ आपको मैं मतलब बता देता हूँ कि मसूद अजहर के साथ मौलाना क्यों लगाया जाता है। आ, ये मौलवी है भी है और बाकायदा मौलाना मसूद अज़हर जो है एक मौलवी की पदवी होती है। तो ये रिलीजियस लीडर के साथ जब ये शुरुआत हुई थी तो उसी वजह से उसके नाम के आगे मौलाना लगता है। जैसे एक ये नमाज वमाज भी कई बार इसके ऐसे जो वीडियो है मैं देखा है, उसमें ये नमाज भी पढ़ाता है एक इमाम की तरह, तो इसीलिए उसको साथ मौलाना का नाम लगता है।
सर विजय शर्मा जी का सवाल है, सर रॉ को मोसाद की तरह काम करना चाहिए, ढूंढ ढूंढ के मार देना चाहिए, लेकिन रॉ ऐसा क्यों नहीं करती है?
ये सारी चीज़ें देखिए, फिर सवाल वही घूम कर आती है कि रॉ ऐसा क्यों नहीं करती, सरकार ऐसा क्यों नहीं करती। अगर वो करेंगे तो खुलेआम बताएंगे नहीं, और अगर खुफिया एजेंसी ने लीक कर दिया कि हम ऐसा ऐसा करेंगे तो फिर खुफिया एजेंसी तो रही नहीं, फिर सीक्रेसी कहाँ रही। तो अपने अपने लेवल पे ये चीज़ें चलती रहती हैं, लेकिन ये ऑपरेशन जाहिर सी बात है कि गवर्नमेंट के लेवल पे या किसी भी एजेंसी के लेवल पे वो पब्लिक डोमेन में नहीं होगा, वो हमें बताकर आपको बताकर नहीं करेंगे, कोशिश उनकी भी होगी।
सर अखिल दुबे जी का सवाल है, सर तालिबान की अभी क्या स्थिति है भारत में?
भारत में तो तालिबान नहीं है, अफगानिस्तान में जो तालिबान है वो अब तो अफगा हालात कह रहे हैं कि थोड़े बेहतर हो गए, इसलिए अमेरिका ने अपने वहाँ से सारे फ़ौज को भी अब निकालने का ऐलान कर दिया कि वो वापस बुला रहा है। लेकिन जाने के बाद क्या होगा ये ऊपर वाला जाने, लेकिन फ़िलहाल बीते सालों के मुकाबले अभी हालात ठीक हैं।
सर राहुल सिंह सर राहुल सिंह जी का सवाल है, सर मुजाहिदीन का मतलब क्या होता है?
लास्ट
क्योंकि परवेज ने आज बहुत बार उसका नाम लिया था।
एक्चुअली वहाँ पे जो जो पाकिस्तानी हैं या जो इस तरह के लोग भेजते हैं तो ये कहते हैं कि ये मुजाहिदीन है। मुजाहिदीन का मतलब होता है कि वो अपने आप को एक जिहाद के लिए जो जिहाद लड़ रहे हैं उसके सिपाही हैं, और वो उसको मतलब टेरर या आतंकवादी या दहशतगर्द नहीं बोलते हैं। इवन मैं ये भी जानता हूँ कि जो कश्मीर में भी बहुत सारे ऐसे कट्टरपंथी लोग वहाँ पे हैं, और बल्कि मीडिया में भी मैं दो तीन एग्जांपल ऐसा है कि वो आप वहाँ पे अगर खुलेआम आप दहशतगर्द बोलेंगे तो आपकी जान को ख़तरा है। अच्छा, जाहिर सी बात आप रह रहे हैं उन लोगों के बीच में, कभी भी आपके ऊपर अटैक हो सकता है, तो इसलिए वो दहशतगर्द बोलने में भी घबराते हैं। तो मुजाहिदीन बोलते हैं। मुजाहिदीन का मतलब ये होता है कि जो जिहाद करता है, जिहाद के लिए लड़ने वाला, तो वो उन उनको मुजाहिदीन कहकर बुलाते हैं। और हम लोग जो है वो टेररिस्ट, और जाहिर सी बात है आतंकवाद के ही खाने में रखेंगे, क्योंकि जो हरकतें कर रहे हैं, जिस तरीके से बेगुनाहों को मारा जा रहा है, तो ये कम से कम जिहाद मुजाहिदीन तो खैर है नहीं। तो आज इतना ही, कल रात नौ बजे फिर आपसे मुलाकात होगी किसी और नई कहानी के साथ। आज काम भी कई है बहुत सारे हैं और वो भी निपटा लूँ। बाकी एक कुछ कहना था आज मैं शायद, लेकिन इस वक्त मेरे जहन से उतर गया। चलिए याद आएगा तो फिर कल परसों आपसे शेयर करूँगा। तो तब तक अच्छे रहिए, खुश रहिए, और इसी तरह से कि अपने जो आप मेल भेजते हैं, जो अपनी शिकायतें भेजते हैं, सुझाव भेजते हैं, वो सब आप भेजते रहिए। और कुछ बड़े अच्छे मेल आए हैं, लेकिन मैं उनका जिक्र आज नहीं, कल परसों करूँगा। कुछ ने ये भी कहा कि आप मुझे गलत साबित करें, तो वो भी मैं कोशिश करूँगा कल परसों। तो आज के लिए इतना ही। Thank you very much.